रादिकृष्णा दोस्तों आपका में चैनल पे स्वागत है तो आज मैं कर रही हूँ ओफिस की क्लीनिंग तो फ्रेंट्स आखरी तक प्लीज बने रहिएगा और अगर आप में चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको वीडियो थोड़ा भी अच् कीजिएगा तो एक साइट के जाले साफ कर दिये हैं और इदर पंखा भी साफ कर दूँगी वैसे मेरा हाथ पोच नहीं रहा था लेकिन फिर भी मैंने जैसे तेसे पंखे को साफ करी दिया तो अब दूसरी साइट के भी जाले अच्छे से साफ कर लेती हूँ मैं तो जाले मैंने निकाल दिये हूँ इधर के और अब यह जो पैकेट वगेरा रखे हुए सब हटा दूँगी यहां से क्योंकि मैं कोई इसकी भी अच्छे से सफाई करनी है और जाडू विरो जित्ते भी जाले हो जाते हैं वह अच्छे से साफ कर लूँगी क्योंकि पहरें दिक्यूंकि पहरें जाले जाले से कर लोगी प attracted हैं一些 कपड़े साफ कर हां जो पानी में प्लैंट्र रखा है मैंने ARE और यह वाला जो है यह भी पानी में अच्छे से ग्रो करता है तो मैंने इसे भी पानी में लगा के रखा है और ये अच्छे से ग्रो करते है पानी में तो आसानी से और अलगते भी अच्छे हैं तो बस टेबल को भी अच्छे से पोच लूँगी और यहां पर सब चीजों को मैंने अच्छे से सफाई करके पोच लिया है और सब जमा दूँगे अच्छे से तो एक साइट की टेबल मैंने साफ कर दी है और यह वाली टेबल पे सब सेनेटरी नैपकिन के पैकेट रखे हुए है तो इन्हें भी एक एक पैकेट को अच्छे से साफ कर लूगी तो सारे पैकेट साफ करके अच्छे से जमा लिये हैं और टेबल को भी अच्छे से साफ कर लूँगी और जो फालतू की चीजे होंगी काम की नहीं है वो मैं फेक दूँगी तो इदर की सारी सफाई हो गई है और अब मैं जाड़ू लगा लूँगी तो थोड़ा टेबल वगेरा को अच्छे से खसका कर मैं अच्छे से जाड़ू लगा लूँगी सारा कच्रा इदर टेबल के नीचे भी हो जाता है तो इदर की सारी सफाई कर लूँगी फ्रेंट्स अगर आप मैं चैनल पे नए है तो प्लीज मैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो इदर की सफाई हो गई है और इदर खिड़की के इदर थोड़ी सफाई करनी थी नीचे की तो इसे भी मैं साफ कर लूँगी जो ये खिड़की के ये जो अंदर की साइड होती है सफाई करने में बहुत दिक्कत होती है तो मैं इस तरीके से जाडू से निकाल लेती हूँ कच्रा और एक साइड में कल लेती हूँ और फिर जब सारा कच्रा हिकटा हो जाता है कोने में तो फिर उसे हाथ से निकालना पड़ता है तो बस खिड़की साफ हो गई है और यह जो इदर की जाड़ू बची थी वो भी मैं निकाल लेती हूँ तो जाड़ू लगा दी है मैंने और अब पोचा लगाना है तो भी लगा लूँगी तो सफाई हो गई है तो यह देखिए साफ हो गया है पुरा आफिस एदम बिल्कुल क्लीन हो गया है मुझे बहुत टाइम लगा कम से कम इसमें तीन घंटे लगे हैं मुझे पुरी सफाई करने में तो फ्रेंस पुरा आफिस अच्छे से मैंने क्लीन कर लिया है और बस हो गया सारा काम और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कीजेगा और शेर कीजेगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्लीज कम से कम आधा वीडियो तो पूरा दी किएगा आप लो तो बस यही पर मैं अपना वीडियो एंड करती हूँ अगले वीडियो में मिलते हैं जब तक के लिए दादा बाई बाई